तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप सभी को दंगल टीवी पर आने वाली सीरियल इश्क की दास्तान नागवनी कि गास्ट के रियल नीम औरीज के बारी में बताने वाले हैं जो कि शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानने चरहती हैं तो हमारे वीडियो के साथ धंत तक बनी रहीगा तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं जो के सीरिल में रंभा का करदार नीभा रही है उनका रियल नीम नीहा यादव है इनका जन 1989 में हुआ था अभी इनकी इमरे 33 साल है और वहीं जोकर सीरियल में मोहिनी का करदार निभा रही है उनका रियल नीम पवित्रा पुनिया है इनका जन में 22 अगस 1986 में हुआ था अभी इनकी अमरे 36 साल है और वहीं जोकर सीरियल में मनमोहन का करदार निभा रही है उनका रियल नीम आदित शुकला है इनका जन 1989 में हुआ था अभी इनकी मरे 33 साल है और वहीं जोकसीरियल में नंदा का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम शुबलक्षमी दास है इनका जन 1982 में हुआ था अभी इनकी मरे 34 साल है और वहीं जोकसीडल में पप्पी का करदार निभा रही है उनका रियल नीम शशांक शर्मा है इनका जन 1993 में हुआ था अभी इनकी उम्र 29 साल है और वहीं जोकसीडल में अम्मा का करदार निभा रही है उनका रियल नीम रूपा दिवेदिया है इनका जन 1960 में हुआ था अभी इनके अमरे 61 साल है और वहीं जोकर सीटल में दुर्जन सिंग का करदार निभा रही है उनका रियल नीम इमरान खान है इनका जन 1980 में हुआ था अभी इनके 42 साल है और वहीं जोके सीडल में च्राची का करदार निभा रही है उनका रियल नीम बिंदिया काल रहा है इनका जन में 1983 में हुआ था अभी इनकी उम्र 49 साल है और वहीं जोके सीडल में शंकर का करदार नीभा रही है उनका रियल नीम आदितेर रेडिच है इनका जन में 10 अपरेल 1984 में हुआ था अभी इनकी उम्र 28 साल है और वहीं जोके सीडल में पारो का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम आलिया घोश है इनका जन में 24 मार्च 1994 में हुआ था अभी इनके मरे 28 साल है और वहीं जोके सीडल में जोती का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम गरीमा वर्मा है इनका जन 1995 में हुआ था अब ही इनके मरे 27 साल है और वहीं जोकर सीरिल में बबली का करदार निभा रही है उनका रियल नीम नंदनी मोरिय है इनका जन में 14 अप्रेल 1996 में हुआ था अब ही इनके मरे 26 साल है तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कॉमेंट बुक्स में ज़रूर बताईएगा साथ ही अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो इससे लाइक करें, शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें खन्यवाद